इन्ही पत्थरों पे चलकर आ सको तो आओ मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशा नहीं है लेकिन यह जो रास्ता है यह रास्ता उस ओर जाता है जो परमधाम है जहां सबको जाना है अंतिम विश्राम स्थल है मतलब शम्शान घाट का रास्ता है खेडी रोड पर हम लोग खड़ हैं कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता है नीरज गुपता जी है प्रवक्ता हैं हमारे साथ हैं बात करेंगे उनसे वरुन मंसल जी भी है जी वरुन मंसल जी भी खड़ें दिखा दो एक बार गुमा के दिखा दो भी आँ सौरब जी मैं साफ तुर्पे जो मैंने आज आज आप से आगरे किया क्योंकि शेहर की अरवासु स्तिधी दिखाते हैं तो आप दिखाते हैं आप लोग शेहर की समस्वा को जागर करते हैं आपके माद्यम से हम आम जन्ता की दूख तकली पीड़ा को उठाने काम करते आए हैं पिछले कावी समय से यहां की शिकाईते हमारे पस आ रही थी बीजेपी सरकार की नेता अधिकारी यह अपनी मस्ती में मस्ते हैं और जनता तो जनता मुर्दे भी तरस्त हैं मैं साफ कहना चाहूंगा जो हमारा जो आपकी देखिए यहां से यह परण धाम को रसा जाता है यहां पर खेडी पुल वाली सबसे बड़ी सम्षान गाट है फृरिदाबाद की मैं उसकी अज सम्षान गाट की वेथा और गाथा दिखाने आया है जहां हम सम्षान गाट चलेंगे आए यह बच्चे देखे कैसे निकल रहे हैं आप बच्चे साइटों से चड़ते हुए इस एक बात कहने में बिलकुल मुझे संकोश नहीं यह वो जगाए जहां एक दिन अंत है तो हम सबने आना है मैंने भी आना है आपने भी आना है बीजेपी वालों ने भी आना है पूरे देश नहीं आना है लेकिन यह स्मार्ट सिटी वाले बीजेपी के नेता इन लोगों स यहां पर जो लोग अपने परीजनों की डेड़ बोडी को ले के आते हैं उनको भी पानी के मारे जाम में फसना पड़ता है कम से कम दस मिन में करोज होता है ना सडक चोड़ीये और इतना पुरा हाल जो सम्चान गाटका है केवल केवल इसके कारण है बीजेभी सरकार के नेटा मैं आपके मादे से बूचा चाता हूँ यहां से बीजेभी सरकार के के तेमन शहरते हैं पर रोज़वालों को लिया ना भ बीजेपी सरकार के केंद्रिय मंत्री सांसद किशनपार गुजर या उनके पुत्र या उनके सारे विदायक पालिटी के वो हर दूसरे दिन यहां आते ही हैं किसी ना किसी के अर्थी में उसमें जब सम्वेधनाय व्यक्ष करने के लिए जी तो शोर्ष तो यह वो जगह है जो किसी से चुपी नहीं है यह जगह तो ऐसे जो बीजेपी के तमाम नेताओं देखी है लेकिन नीती और नीत नहीं है मैं कहना चाहता हूं इन बीजेपी सरकार के नेताओं की नीती और नीत और कत्री और करनी में जमीन आसमन का फरक है आज यह हालत जो सम्शान गार का कर दि प्रोपोगेंडा भी इनके बंद हो चुके हैं अभी नूमे आप देखी लिया यह देखिए यह संचान गाट जैसी पुनेस्तल का यह हाल है आप पदम नगर आगे देखिए कर एक बच्ची को चोट लगी वहाँ पर बुड़ेना में वहाँ जाके देखिए आप पूरा फृ तो आप देख सकते हैं फरीदबाच लगातार लोग यहां आते हैं और यह स्वर्ग आश्रम मवई रोड नहर पार जी कब बोला लो अब कुछ नहीं करना है वो तो उद्धाटन कर जाग बोलो यहां एक शोरूम पर तीसरे चौथे तिन तो आते हैं क्रिशनपाल जी यहां परदेश में रहा हैं इनके बीजेपी सरकार के लेता भी मंसते हैं अधिकारी मंसते हो पर पर काम करने का यह काम चाह करेगी ना ले इतना कोई सरकार है अब भगवान एक मिट आपने थोड़ा सब यह करो देखो हस्पीटल करने के अरे अमरीता हस्पीटल में तो सुना है अब बड़े भगवान यह यह मत्ती के डेर गंदी के रहर जादा नहीं कबाद यह लोग खड़े हैं रेगुलर नमस्कार सब्सक्राइब बड़ी प्रसाद अर्थी लेकर आते हैं बहुत दिक्कत होती है और नेताओं को तो रोज ही आना होता है किसी ना किसी के हां अपनी प्यार के लिए बैठी होते हैं लेकिन फिर भी ठीक नहीं कराते इसको से डिकारीं बीज़िएब नेता सोईए यहालत है यहालत है यह खाली सम्चानगाट की नहीं है और विशेश बात करना चाहता हूँ पिछले एक हकते से बारिश भी नहीं हूई है आज की तारिक क्या है दस अगस्त पिछले एक हकते बारिश नहीं हुह तब अगर बारिस हो जाए ना तो शम्शान घाट के अंदर तक पानी आता है देखिए इन बिचारों ते मजबूरी में अपना इलाज कर रखा है यह इन्होंने स्लोप बना दिया ताकि अंदर तक पानी नहीं आए गई बारे से होगा अब देखें लोग आते हैं सेकड़ों की ता आज से भी हैं उन्होंने भी चर्चा की कि यहां जो लोग आते हैं वो इसी गंदे पानी से गुजर कर आते हैं और डेट बोडी को लेकर आना पड़ता है यहां इसी गंदे पानी से आप भी गुजर कर आते हैं नहीं भाई साब हम नहीं गुजर कर आते हैं अभी बारिस आ प्रशासन चेता और तब प्रशासन ने वहां से पानी निकलवाना शुरू किया यह पूरे फरीदबाद का हाल है जी शम्शान घाट लोग आते हैं आप आते हैं पानी में से गुजर के आते हैं आते हैं किसी को इतने नेता शोक समवेदनाय व्यक्त करने के लिए आते हैं क्या नाम आपका दीपक कौन सा गाम दीपक भाई मैं सेक्टर में तो हूं पिचासी और आप देख सकते हैं तमें सेक्ड़ों के तादाद में लोग आते हैं पर देखिए क्योंकि आपको पता ही है यह जगह कैसी है और सब लोग परशान है पुरा फृदाबद परशान है आज आप देख लिए और यह बीजेपी सरकार अपनी मस्ती मस्ते साफ कह रहा हूं सम्शान घाट के बार कोई भी वेक्ती खास और से जूट नहीं बोलेगा ध्यान रख लेना तो मैं बता रहा हूं आज आपके मादे सारे वीवर्स ने पूरा फृदाबद परिशान है अगर अगले पंदर दिन में इस सम्मस्यक का निदान नहीं हुआ तो फिर एक अलग धंग से यहां पर हम कुछ ऐसा करेंगे जो एक सबक बनेगा इस बीजेपी सबकार की निता हूं चाहिए उसमें इन्हें सौरब जी मैं एक्ची बताओं आपको तीन दिन पहले भी यहां केंदर गुपता हूं चाहिए वो कोई विधाय को बीजेपी को केंदर मंतरी कि इसमार गुजर महीं नहीं कम सेकेंट चार से पांच वर आते हैं हम भी आते हैं लोगों के दुख में धानवस बनाने के लिए लेकिन और आखे मूंत के चले जाते हैं बीजेपी की नेता नग अब भी फोन आया कि भाई बुरा हाले लोगों के फोन आ रहे हैं मेरे बास फोन आरे तो हमने के चलो आज बैठती चलके तो यह हालते हैं मैं तो सचाही के लिए बनाओ सचाही दिखाएंगे बड़ा बुरा हाल है वैसा तो देखो यह स्थिति पूरे फ्रिजात की है और आपका एक चैनल प्रसिष्टे आप अपने माध्यम से मुद्धे उठाते हैं जन्ता तर पूंचाते हैं लेकिन मैं कोई सरकार पर किसी बात पर ऊना लागे सभी नेताओं की नेतिक जुमारे होती हैं हर पाल्टे की नेता आते हैं एक जो अंतिम रास्ता बहुत तक जाने क फ़ी ने चेताओं की नेताओं को अगर इस महीने में की सिस्टम नहीं ठीक यहां पर नहीं हुआ तो यही पर लाके कुछ ऐसा करेंगे जो एक नसीर बने की लिए जोड़ेंगे फरीत अबाद आपको शेर के ऐसी और मेहत्पून खबरों के साथ बहुत भुत धन्यवाद